प्यार वो नशा है जो अगर किसी के सर पर सवार हो जाए तो उसे पाने के लिए लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं और तो और लोग दुनिया से लड़कर सारी मुसीबतों का सामना करके भी उस प्यार को मुकमल कर ही लिते हैं बॉलिवर्ड और क्रिकेट का रिष्टा हमेशा से ही गहरा रहा है चोली दामन के जैसे दोनों ही प्रोफेशन्स एक दूसरे से अक्सर जुड़े हुए थे है और शायद रहेंगे इसी साथ की एक कहानी लेकर आए हैं हम इस हफते पास्ट का पिटारा में महम्मद अजरुदिन क्रिकेट की दुनिया का वो नाम था जिसने बहुत कम समय में काफी शान और शौकत हासिल कर ली थी अपने करियर के शुरुआती दौर में अजरुदिन का नाम ना ही किसी कॉंट्रोवर्सी में शामल हुआ था और ना ही किसी के साथ उनके लिंक अप की खबरे आई थी साल 1987 में अजरुदिन की पहली शादी हुई एक 16 साल की हैदरबादी लड़की नौरीन से अजरुदिन और नौरीन की ये अरेंज मैरज थी नौरीन काफी सिंपल लड़की थी जो अक्सर इस चकाचौन भरी दुनिया से दूर रहती थी लेकिन जब-जब अजरुदिन को उनके साथ की जरूरत थी तब-तब वो अपना पूरा सपोर्ट देने से पीछे नहीं हटी अजरुदिन और नौरीन को दो बेटे हुए इनकी शादी में सब कुछ पॉफेक्ट चल रहा था 1990 तक लेकिन उसी दोरान अजरुदिन की मुलाकात हुई अपने समय की वन अप दो बिगस बॉलिवूड अक्ट्रिस और फॉर्मर मिस इंडिया संगीता विजलानी से एक एट शूर के दोरान पहनी नजर में ही संगीता ने अजरुदिन को अपना दिवाना बना दिया था जिसके बाद अजर अपना सब कुछ भूल गए यहां तक की अपनी बीवी नौरीन को भी लाइमलाइट से दूर रहने वाले अजर अब मुंबई कुछ ज्यादा ही आने लगे और यह सब सिर्फ संगीता से मिलने के लिए मुझे संगीता से उसी वक्त प्यार हो गया था जब मैंने उसे पहली बार देखा था और तब ही मैंने सोच लिया था कि मैं उससे शादी करूँगा कहते हैं कि जिनका मिलना लिखा होता है वो तब भी मिल जाते हैं जमाने के लाख रोक टोक के वावजूद और वैसा ही कुछ अजर और संगीता के साथ हुआ संगीता के दिल का कमरा उस्तवक खाली था और उनके दिल को गहरी चोट पहुँची थी जिसे मरहम लगाने वाले बने अजर दरसल संगीता उस दोरान सल्मान खान को डेट कर रही थी लेकिन सल्मान ने उन पर चीट किया था सोमी अली से और संगीता को पहुँचा था गहरा सद्मा लेकिन संगीता के इस मर्ज की दवा बनकर उनकी जिंदगी में आए अजर दोनों को एक दूसरे के साथ में वो सुकून मिला जो अब तक किसी और के साथ नहीं मिला था और शाय वो इंडिया हो या बाहर उस वक्त अजर का फोकस अपने गेम से हट कर संगीता पर ज्यादा रहने लगा था जिस वज़ा से टीम में इनके रिष्टे के खिलाव काफी बाते बनने लगी लेकिन इन सभी बातों के बावजूद अजर ने संगीता से अपना रिष्टा तोड नहीं नौरीन इन सभी बातों से इतनी अंजान थी कि उन्हें अब तक अपने पती के अफेर का पता नहीं चला जब तक उन्हें उनके शुप चिंतकों ने बताया नहीं काफी समय बाद नौरीन ने अपना पच्टावा एक इंटर्व्यू के जरिये शेर किया काश में थोड़ी और जिद्धी होती और अपने पती के साथ टूर्स पर जाती काश में इतनी शान पत्नी नहीं होती जैसे वो चाहते थे मैं रहूं कुछ समय बाद संगीता पर लोगों ने घर तोड़ने का इलजाम लगाना शुरू कर दिया लेकिन इन सभी बातों को इग्नौर करके संगीता और अजर अपने प्यार की गाड़ी को आगे बढ़ाते रहे और देखते ही देखते साल 1996 में अजर ने नौरीन से डिवोस ले लिया ये डिवोस उन्हें काफी महंगा पड़ा उनके दो हैदरबाद वाले बंगलोज दो BMW कार्ज और बहुत सारा पैसा अजर को नौरीन को देना पड़ा खबरों के मताबिक उस दौरान संगीता प्रेगनिन थी और इसलिए वो अजर से शादी करना चाहती थी लेकिन उन्हें अजर की दूसरी वाइफ कते नहीं बनना था वो चाहती थी कि अजर पहले नौरीन को डिवोस दे और फिर उन से शादी करे नौरीन के भाई इस डिवोस से बिल्कुल खुश नहीं थे उन्होंने अपनी बहनकार दर्द बयान करते हुए कहा अजर ने डिवोस पेपर साइन किया और फिर नौरीन अपने कमरे से रोते-रोते आई और पेपर से साइन कर दिया शायद इस रिष्टे को खतम ही होना था बस यही तमन्ना थी यह रिष्टा थोड़ा और बहतर तरीके से खतम होता फैर सभी मुश्किलों के बावजूद अजर और संगीता ने अपना अलग आशियाना बना ही लिया और हसी खुशी शादी के कई साल निकल गए लेकिन देखते ही देखते अजर का बरताव फील्ड पर बदरता चला गया वो जितने शांस वभाव के हुआ करते थे उतने ही एरिगंट हो गए और ये सिर्फ फील्ड पर ही नहीं बलकि उनकी नीजी जिन्दगी में भी देखा गया और तभी शायद देखते ही देखते संगीता और अजर की फेरी टेल लव स्टोरी तूटने के कगार पर आ गई साल 2009 ये वही साल है जब अजर और संगीता की दूरिया बढ़ने लगी और ये वो साल भी था जहां अजरुदिन और बैडमिंटन प्लेयर ज्वाला गुटा की नस्दीकियां भी बढ़ने लगी ज्वाला जब अजर से मिली तब वो शादी शुदा थी लेकिन जब दो दिल मिलते हैं तो प्यार अपना रास्ता बना ही लीता है ज्वाला की शादी भी उस वक तूटने के कगार पर ही थी साल 2010 में अजर और संगीता अलग हो गए और ज्वाला ने भी अपने पती के साथ डिवोस फाइल कर दिया जब ऐसा हुआ तब सब का शक यकीन में बदल गया कि अजर और ज्वाला सच में एक दूसरे को डेट कर रहे हैं लेकिन अजर ने इस बात को जुटला दिया मैं ज्वाला को काफी सालों से जानता हूँ, वो मेरी दोस्त है और हमेशा ही रहेगी ये सब बनी-बनाई कहानिया हैं और ये कहानी बनाने वाले वो लोग हैं जो बैड्मिंचन असोसियेशन अफ इंडिया में मेरे खिलाफ है ये खबरे काफी दुखी कर देती है हलाकि कुछ समय बाद ये प्रूफ हो गया कि ज्वाला और अजर के बीश दोस्ती से बढ़कर कुछ भी नहीं था लेकिन ये रूमर्स काफी थे अजर और संगीता के 14 साल के प्यारे रिष्टे को तोडने के लिए क्या इनका रिष्टा इतना ही कमजोर था? क्या सिर्फ यही वज़ा थी दोनों के अलग होने की? ये तो कोई नहीं जानता लेकिन आज दोनों ही अपनी अपनी जिंदगियों में आगे बढ़ चुके हैं और खुश है, जीवन की तो यही रीथ है किसी के जाने से ना किसी की जिंदगी रुकी है ना रुकेगी